मानकपूर पुलिस स्टेशन के अंतरगत एक बच्ची की किड्नैपिंग का मामला सामनी आया है दरसल इन दिनों सोशल मीडिया पर वाइरल होरे किड्नैपिंग के मामले ने लोगों के बीच अब वहों का बाज़ार गर्म कर रखा है अब इस मामले में क्या सचाही है इसकी जाच मानकपूर पुलिस कर रही है दरसल बच्ची के बताया अनुसार उसे एक वाइट कलर की वैन किड्नैपिंग के उद्देशे से उसके पास आई थी लेकिन जब CCTV फुटेज खंगाला गया तब बच्चे के पास ना तो कोई ये काड़ी और मेरी बच्ची फरस के उपर में टूसें क्लासेस में जाती है दिपक एकड़की में तो घर से साधे-9 बजे लगबग निकली तो वहां से जाते-जाते वहां पर फरस के उपर में माम बे की बसेश खड़े रहती वहां पर एक व्यान आई सफेद कलर की और उ फाइटर होंगा उसके हाथ में तो और उसको व्यान में बिठाने की कोशिस कर रहे थे लेकिन बच्ची ने जटका मारके वगएरे जैसा भी है वहां से अपना पीछा चुड़ाई और वह अपने ट्यूसन के तरफ में भागी और ट्यूसन में जाकर के फेर ट्यूसन के सर क फोन आया मुझे कि आपके बच्ची को किसी ने पकड़ा और उसको चीरे वगएरे लगे हुई है बच्ची घबराई हुई है तो आप जल्दी आजाओ करके तो मैंने उनको बोला कि आप सिधा थाने में आजाओ तो उन्होंने सर वगएरे राये दो तिन सर और बच्ची को थाने में लेकर किया फिर यहां से कुछ थाने के मैडम लोग हो गएरे जागर के वहां पर इंक्वारी करें अभी तो उसका बयान वगेरे में चालू है बच्ची का यह साड़े नव बजी की घटना है त्यूसन पढ़ती दीपक अकड़ेमी है त्यूसन में पढ़ती है उम नव पंद्राचा दर्म्यान जात होती आनि तिच्चा कॉल वर उनके आलेले हम हाईती वरून असम हाईती बढ़ला कि उंतरी कमारोती व्यान येता इन तिला किटना प्रनेंचा प्रेट नामी सर्वर अमचे कोली सेशन चे डीबी पतक अनि ओपिसस स्क्वाड वर कोसले त असा काई प्रकार दिसला नहीं पर सीवोशी कैमरा जाउन चेक केले तिच्चा मदे सुत्ता असा प्रकार आधून आलेला नहीं तरी सर्व नागरीकां सेटी एकस आवाना है कि सक्वाड जे काई अपवांस प्यो खुटली लाहे त्या मदे सर्व पैरेंट्स आनी मुले प असा प्रकारे नागरीकांनी प्रकारची किट्डापिंग बाबत प्यानिक मनेची गरज नहीं आहे तरी पटकन वन्मान टू लापाल कराचा है नागरीकांना फुक्त या फ्योड़ जाहा